Hello friends, my name is KAJAL और आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं UP DELED 2ND SEMESTER subject vartman Bhartiya Samaj और प्रारम्भिक शिक्षा। और आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा रवींद्रनाथ टैगोर, ठीक है। और अगर आपने इसके प्रीवियस वाली वीडियोस नहीं देखा है तो मैंने प्लेलिस्ट बना दिया है और प्लेलिस्ट का लिंक आपको कमेंट्स बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से जाकर उस लिंक पे क्लिक करके जितने भी प्रीवियस वीडियोज है आप देख सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं और जानते हैं रवींद्रनाथ टैगोर के बारे में। तो सबसे पहले तो आप यहाँ देख सकते हो कि भारतीय शिक्षा दर्शन में अमूल्य योगदान करने वाले विचारकों में रवींद्रनाथ टैगोर जी प्रमुखतम माने जाते हैं। इसके पहले हमने स्वामी विवेकानंद पे डिस्कस किया था, ठीक है। भारतीय विचारक में सबसे पहले कौन है, तो स्वामी विवेकानंद। अब सेकंड पे आते हैं रवींद्रनाथ टैगोर। तो यही कह रहा है कि भारतीय शिक्षा दर्शन में अमूल्य योगदान करने वाले विचारकों में रवींद्रनाथ टैगोर जी का प्रमुखतम माने जाते हैं। बहुमुखी प्रतिभा के धनी टैगोर जी का जन्म 6 मई सन 1861 ईस्वी को कलकत्ता में हुआ था। इनके पिता का नाम महर्षि देवेंद्रनाथ टैगोर था, ठीक है। अभी आपको बताना है कि नरेंद्रनाथ किसका नाम था, ठीक है। ये मैं आपसे भी सवाल पूछ रही हूँ, नरेंद्रनाथ किसका नाम था, आप कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके जरूर बताइए। तो देखिए, इनका पिता का नाम महर्षि देवेंद्रनाथ टैगोर था, जो स्वयं एक महान दार्शनिक एवं समाजवादी नेता थे। क्लियर। तो देखिए, अभी यहाँ सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट्स कि इनका जन्म कब हुआ, तो 6 मई सन 1861 ईस्वी में हुआ। कहाँ हुआ, तो कलकत्ता में हुआ। इनके पिताजी का क्या नाम है, तो महर्षि देवेंद्रनाथ टैगोर, जो एक स्वयं महान दार्शनिक समाजवादी नेता थे। पिता का प्रभाव बालक टैगोर पर भी पड़ा। उनकी प्रारंभिक शिक्षा पर जो हुई वो घर पर ही हुई। उन्होंने प्रारंभिक अवस्था में ही हिंदी, संस्कृत, अंग्रेजी, बंगला, चित्रकला पर प्रवीणता प्राप्त कर ली। यानी उसमें इन जितने भी सब्जेक्ट के विषय हैं उन्होंने बहुत ही अच्छा इससे ज्ञान हासिल कर लिया। और टैगोर को एक, एक के बाद एक नवीन विद्यालयों में पढ़ने भेजा गया, किंतु वातावरण की कृत्रिम, कृत्रिमता ने उनको मोह भंग कर दिया। ठीक, अब देखिए टैगोर ने मैकाले पद्धति के, ठीक है, टैगोर ने मैकाले पद्धति के विद्यालय के घोर विरोधी थे। यह उनके लिए जेल के समान था, क्योंकि आप सभी को पता है मैकाले पद्धति हमने डिस्कस किया था, ठीक है। तो जो टैगोर जी थे, रवींद्रनाथ टैगोर जी थे, इसका घोर विरोधी थे। यह उनके लिए जेल के समान था। उन्होंने स्व अध्याय से ही वेद उपनिषद ज्ञान प्राप्त किया, मतलब अपने अध्ययन से ही उन्होंने वेद और उपनिषद की जानकारी प्राप्त की और 1905 में उन्होंने राजनैतिक क्षेत्र में रुचि लेनी शुरू की। 1913 में गीतांजलि की रचना की। सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट्स है कि गीतांजलि की रचना किसने की है, तो रवींद्रनाथ टैगोर ने की है और कब की है, तो 1913 ईस्वी में। क्लियर। और इस ग्रंथ के अंग्रेजी अनुवाद के लिए उन्हें 1913 में नोबेल अवार्ड से सम्मानित किया गया। तो प्रश्न ये भी आ सकता है कि जो गीतांजलि उनका रचना था, ठीक है, उन्होंने अंग्रेजी में अनुवाद किया तो उनको कौन सा अवार्ड मिला, तो नोबेल अवार्ड मिला। और कब मिला, तो 1913 ईस्वी को मिला था। ठीक है, अब देखिए उनकी जो रचनाएं हैं बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक है, रचना में आप देख सकते हो, फर्स्ट है उत्स्वर दिन, सेकंड पूर्व पश्चिम गीतांजलि, जिनके लिए अंग्रेजी में अनुवाद हुआ तो नोबेल अवार्ड मिला। शिक्षा हेरफेर, धर्म, शांति निकेतन, शिक्षा विधि, स्त्री शिक्षा, माई स्कूल। ठीक है, स्त्री शिक्षा और माई स्कूल एक ही है। तो आप देख सकते हो ये बहुत ही महत्वपूर्ण रचना है। ठीक है, आप इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा। उत्सर दिन, पूर्व पश्चिम, गीतांजलि, शिक्षा हेर फेर, धर्म, शांति निकेतन, शिक्षाविधि, स्त्री शिक्षा और माई स्कूल। अब देखिए, उन्हें कलकत्ता विश्वविद्यालय ने 1913 में डी लिट, ठीक, डी और लिट की ऑनरी उपाधि से विभूषित किया है। ठीक है, यानी जो कलकत्ता विश्वविद्यालय है 1913 ईस्वी में डी डॉट लिट डॉट की ऑनरेरी उपाधि से विभूषित या उनको उपाधि दिया गया है। और भारत सरकार ने 1915 में नाइट की उपाधि दी है। तो आप देख सकते हो ये जितने भी पॉइंट्स है बहुत ही महत्वपूर्ण है। सबसे पहले तो कलकत्ता विश्वविद्यालय ने उसको उनको डी लिट का उपाधि दिया। ठीक, उसके बाद जो भारत सरकार है उनको 1915 ईस्वी में नाइट की उपाधि दे दी। विश्व कवि टैगोर का शिक्षा दर्शन उच्च कोटि का था, उसमें समन्वय की भावना थी। उनके शैक्षिक विचारों का संक्षिप्त विवेचन इस प्रकार है। तो सबसे पहले हम ये पॉइंट्स डिस्कस कर लेते हैं। ठीक है, इसको थोड़ा जूम करते हैं।
और देखिए यहाँ कह रहा है कि प्रकृतिवाद के रूप में वे प्रकृति को शिक्षा का सशक्त माध्यम व स्थान मानते थे। आदर्शवादी के रूप में वो परम सत्य ईश्वर पर विश्वास करते थे और मानवतावादी हमने डिस्कस किया है प्रयोजनवाद, मानवतावादी के रूप में मानव ही वास्तविकता और सत्य है। तो ये तीनों में ही विश्वास रखते थे, ठीक है। अब देखिए उनके अनुसार शिक्षा का अर्थ क्या होता है, इसको भी हम डिस्कस कर लेते हैं। प्रश्न यह आ सकता है कि रवींद्रनाथ टैगोर के अनुसार शिक्षा का अर्थ क्या है। तो सर्वोच्च शिक्षा वह है जो हमें न केवल सूचना प्रदान करती है वरन हमारे जीवन का बाह्य यानी बाहरी परिस्थितियों से सामंजस्य बनाती है। टैगोर ने शाह विद्या विमुक्तिया का समर्थन किया। उनके अनुसार शिक्षा केवल जन्म मरण से मुक्ति से नहीं है देती, वरन आर्थिक, मानसिक, सामाजिक दासता से भी मुक्ति देती है। तो बिल्कुल सही बात है। तो सिंपल कि यहाँ दिया है कि टैगोर का मत था कि शिक्षा में आदान और प्रदान दोनों ही निहित है। सच्ची शिक्षा संग्रहित ज्ञान के प्रयोग में है, ठीक। अब देखिए उद्देश्य क्या था। तो देखिए उनका उद्देश्य जो था, पहला फर्स्ट जो लाइन है कि व्यक्तित्व का सर्वांगीण विकास करना, सेकंड की बौद्धिक शक्ति का विकास करना, बुद्धि का विकास करना, चरित्र निर्माण करना, सार्वभौमिक नागरिकता का विकास करना, नैतिक व आध्यात्मिकता का विकास करना, व्यक्ति तथा समाज का संबंध स्थापित करना। तो ये रवींद्रनाथ टैगोर जी, जिन्हें नाइट की उपाधि दी गई है भारत सरकार द्वारा 1915 में डी लीट की उपाधि दी गई है, तो उन्होंने शिक्षा का जो उद्देश्य बताया, फर्स्ट तो यही कि व्यक्तित्व का सर्वांगीण विकास हो सकता है शिक्षा से, सेकंड की बौद्धिक शक्ति का विकास करना, थर्ड चरित्र निर्माण करना, फोर्थ सार्वभौमिक नागरिकता का विकास करना, फिफ्थ नैतिक व आध्यात्मिक का विकास करना, व्यक्ति तथा समाज का संबंध स्थापित करना, ठीक है। तो ये रहा उद्देश्य। अब देखिए उनके अनुसार पाठ्यक्रम कैसा था, ठीक है। तो देखिए उन्होंने व्यक्ति विकास के परिप्रेक्ष्य में व्यापक पाठ्यक्रम की वकालत की है, ठीक। उनके मत में साहित्य, इतिहास, भूगोल, विज्ञान, कला, संगीत, प्रयोगशाला कार्य, आलेखन, पर्यटक, नाटक, बागवानी, मौलिक रचना, लेखन, मतलब सब कुछ पे जितने भी ये विषय हैं, जितने भी ये चैप्टर, जितने भी ये सिलेबस है, सब पे जोर देना है। मतलब जो उनका पाठ्यक्रम था वो बहुत ही व्यापक, बहुत ही बड़ा था। एक लाइन में क्लियर हो सकता है, क्योंकि अगर एक व्यक्ति का विकास बहुत ही अच्छे से व्यक्तित्व का विकास करना है तो ये जितने भी सिलेबस हैं, सब्जेक्ट है, इसको बहुत ही अच्छे से, ठीक है। अब देखिए उनके अनुसार शिक्षण विधि कैसी थी, तो उनका मत था कि सीखने के लिए प्रकृति की गोद अपेक्षित है, ठीक है। जहां बालक जीवन की आवश्यकताओं की पूर्ति को पूर्ति को उन्होंने निम्नलिखित शिक्षण विधियों को अपनाने पर बल दिया है, ठीक है। तो देखिए फर्स्ट है निरीक्षण द्वारा सिखाना, ठीक है, या सीखना।
क्रिया द्वारा सीखना, भ्रमण विधि द्वारा सीखना और प्रकृति के अनुसार द्वारा और वाद विवाद द्वारा। तो आप यहाँ देख सकते हो कि शिक्षण विधि कैसी थी उनके द्वारा, तो निरीक्षण द्वारा सीखना, क्रिया द्वारा करके सीखना, भ्रमण विधि द्वारा सीखना, प्रकृति के अनुसरण द्वारा सीखना और वाद विवाद के थ्रू सीखना। ठीक है, अब देखिए यहाँ इम्पोर्टेंट कुछ पॉइंट्स दिया है कि टैगोर का मत था कि स्वतंत्रता के माध्यम से ही व्यक्तित्व का पूर्ण विकास संभव हो सकता है। मैंने ऐसे शिक्षकों की वर्तन आ, मतलब भर्त्सना की है जो मतलब प्रतिबंध यानी उनको बंधित बनाकर पक्षधर में रहते हैं, मतलब उनको स्वतंत्र नहीं रखते हैं। ठीक है, क्योंकि प्रतिबंध स्वयं प्रकृति को पथ भ्रष्ट होने का बाध्य करता है। तो इसलिए अगर शिक्षा देना है तो स्वतंत्रता के माध्यम से ही देना चाहिए, तभी एक व्यक्तित्व का पूर्ण विकास हो सकता है। अब देखिए शिक्षक और छात्र कैसा होना चाहिए, तो गुरु शिष्य संबंध में टैगोर वैदिक शिक्षा प्रणाली के हिमायती थे। दोनों के मध्य आत्मीयता का संबंध जरूरी है। गुरु मित्रवत बालक का मार्गदर्शन करे और शिष्य गुरु की हर आशा का पालन करे। उसके व्यवहार में विनम्रता होनी चाहिए। क्लियर। अब देखिए शिक्षक शिक्षक वास्तविक रूप से तब तक शिक्षण नहीं कर सकता जब तक वह स्वयं नहीं सिखाता। एक लैंप दूसरे लैंप को प्रकाश नहीं दे सकता जब तक स्वयं न जलता रहे। ठीक है, तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट्स है। अब देखिए उनके अनुसार अनुशासन व दंड कैसा था, तो वे कठोर अनुशासन के पक्षधर नहीं थे। पहले ही उन्होंने बोला है कि एक विद्यार्थी को स्वतंत्र आ, मतलब स्वतंत्र शिक्षा देना चाहिए, तभी उसका पूर्ण विकास हो सकता है। तो इसलिए यहाँ जो अनुशासन व दंड यानी वो अनुशासन के पक्ष पक्षधर में नहीं थे, कठोर अनुशासन में। ठीक, और अनुशासन का अर्थ जो स्वाभाविक अनुशासन, उन्होंने कहा भी कि अनुशासन का आधार बाह्य प्रभाव न होकर स्वेच्छा होना चाहिए। बच्चों के बच्चों पर दंड के प्रयोग से नहीं पढ़ाया जा सकता है। बहुत ही सही बात है। तो इन्होंने मतलब कठोर अनुशासन को मान्य नहीं करते थे। अब देखिए परीक्षा रवींद्रनाथ टैगोर के द्वारा कैसी होनी चाहिए, तो परीक्षा प्रणाली में रटंत विद्या के घोर विरोधी थे। उनका मत था कि केवल घोल कर पिला देने की और परीक्षा में उगल देने की उक्तियां निकाली जाती हैं। इससे सहरसों छात्रों का स्वास्थ्य बिगड़ जाता है और बौद्धिक विकास नहीं हो पाता है। तो परीक्षा वास्तविक रूप से बालक का मूल्यांकन करने वाली होनी चाहिए। मतलब कि रटन, मतलब कि किसी भी टॉपिक, किसी भी सब्जेक्ट को रटना नहीं है, उसको समझना है। क्लियर। अब देखिए स्त्री व जन सामान्य शिक्षा, तो स्त्री शिक्षा के प्रसार में टैगोर का मत था कि विशुद्ध ज्ञान के क्षेत्र में पुरुष और स्त्री की शिक्षा में कोई भेद नहीं, व्यवहारिक उपयोगिता के क्षेत्र में अंतर हो सकता है। जन समाज शिक्षा तभी ले सकते हैं जब माध्यम मातृभाषा हो और शिक्षा अनिवार्य व निःशुल्क हो। विश्व कवि टैगोर की शिक्षा को अनोखी अनोखी देने थे।
और विश्व भारती की स्थापना 6 मई 1922 को रवींद्रनाथ टैगोर ने शांति निकेतन विद्यालय में विश्व भारती की स्थापना के मकसद था। प्राच्य व पाश्चात्य संस्कृति का समन्वय करके विश्व बंधुत्व की भावना का विकास। और विश्व भारती ने 10 विभाग कार्यरत थे। विनय भवन, शाला भवन, पथ भवन, शिक्षा भवन, कला आ, कला विभाग, शिल्प भवन, संगीत भवन, चीन श्री निकेतन भवन, हिंदी भवन था। ठीक है, तो देखिए इसमें सबसे मेन इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि विश्व भारती की स्थापना 6 मई 1922 को रवींद्रनाथ टैगोर ने शांति निकेतन विद्यालय में विश्व भारती की स्थापना के मकसद था। प्राच्य व पाश्चात्य संस्कृति का समन्वय करके विश्व बंधुत्व की भावना का विकास करना था। विश्व भारती में 10 विभाग कार्यरत थे। विनय भवन, शाला भवन, पथ भवन, शिक्षा भवन, कला विभाग, शिल्प भवन, संगति भवन, चीन श्री निकेतन भवन और हिंदी भवन, ये सभी था। अब देखिए विशेषताएं क्या है। तो विशेषताएं में आप देख सकते हो ये पूरा विश्व भारती के जो अभी हमने डिस्कस किया, श्रेष्ठ शिक्षक, प्राकृतिक, सांस्कृतिक, छात्र, मधुर, पृथक, ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। अब देखिए प्रशिक्षु विश्व भारती में दी जा रही शिक्षा व्यवस्था का भ्रमण करें और क्लिपिंग तैयार करके निर्धारित करें कि यह अन्य विद्यालय वातावरण से किस प्रकार पृथक है। आपने इस पॉइंट्स में क्या जाना, तो इसमें आपने जाना कि शिक्षा से जन्मजात क्षमताओं का विकास होना चाहिए, शिक्षण विद्या वास्तविक परिस्थितियों में से संबंधित होनी चाहिए, बालक की मातृभाषा में शिक्षा हो, वातावरण शांत व प्रेरणात्मक हो, शिक्षा का संबंध जीवन से जरूर हो और इसी तरह प्रशिक्षु छात्र समूह से चर्चा करके अन्य बिंदुओं को जोड़ें। ठीक है, देखिए बोध प्रश्न, विश्व कवि टैगोर को प्रकृतिवाद क्यों कहा जाता है, शांति निकेतन की स्थापना के पीछे क्या उद्देश्य था। अभी हमने जस्ट जितने भी प्रश्न बहुत ही अच्छे से डिस्कस किए। विश्व भारती विश्वविद्यालय की अंतर्राष्ट्रीय ख्याति से क्या क्या कारण थे। ठीक है, अब देखिए यहाँ से गिजू बाई स्टार्ट हो गया। आप सभी को पता है कि जितने भी बोध प्रश्न हैं हम अलग से जितने भी खत्म हो जाएंगे तो हम नोट डाउन करके डिस्कस करेंगे। फिलहाल आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching, take care and best of luck. और अगर आपने प्रीवियस वीडियोस नहीं देखा है तो मैंने प्लेलिस्ट बना दिया, आप वहाँ से जाकर देख सकते हो। Thanks for watching, take care and best of luck.